हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आपकी एग्जाम्स की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और लगभग पूरी हो चुकी होगी, रिवीजन कर रहे होंगे। दोस्तों एक छोटी सी वीडियो में मैं अपने रिकमेंडेशन सजेशन देना चाहूँगा, मैं अपनी तरफ से एक सुझाव देना चाहूँगा कि आपको कॉपी कैसे लिखना है, कितने पेजेस में आंसर लिखना है, कितने समय देना है और कहाँ से शुरू करना है। दोस्तों एक चीज़ मैं शुरू होने से पहले कहता हूँ, ये मेरी रिकमेंडेशन है, बाकी आप अपने विचार से करिए, क्योंकि आप बीएड का एग्ज़ाम दे रहे हैं, इसका मतलब आपने वन से लेके ट्वेल्थ तक किया, फिर ग्रेजुएशन किया, तो आपको इतनी समझ आप हो सकती है, आप लिख सकते हैं, आप बिल्कुल अपने तरीके से चल सकते हैं। लेकिन अनुभव के आधार पर मैं आपको इन बिंदुओं के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि पेपर कैसे पूछे जाते हैं, ठीक है, क्वेश्चन कैसे आपके पूछे जाते हैं। तो आप देखेंगे पूरा पेपर आपके तीन सेक्शन में डिवाइड होगा, सेक्शन ए, सेक्शन बी और section C. Okay, section A में लिखा रहेगा कि 50 शब्दों में देना है सेक्शन ए को, खंड अ के सभी प्रश्न के उत्तर 50 शब्दों में और खंड बी के सभी उत्तर 200 शब्दों में और खंड स यानी कि सेक्शन सी के 500 शब्दों में देने हैं। तो इस प्रकार से आपको पेजेस आपके पेपर में ऐसा लिखा रहेगा और आपके क्वेश्चंस के सामने उसके नंबर लिखे रहेंगे। तो वन बाय वन देख लेते हैं, ठीक है। सेक्शन ए की अगर हम बात करें तो सेक्शन ए में आपको इस प्रकार से 10 प्रश्न दिए रहेंगे, क्वेश्चन नंबर 1 और 1 2 3 4 5 ऐसे 10 प्रश्न दिए रहेंगे। अब आपको ज़रा यहाँ ध्यान देना है कि यहाँ पे 10 प्रश्न के लिए कितने टोटल अंक निर्धारित किए गए हैं, 10 अंक। तो अब हमें 10 अंक का पूरा सेक्शन ए करना है, तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। अक्सर इसमें पूछा क्या जाता है, या तो इसकी आपकी अर्थ पूछी जाएगी, परिभाषा पूछी जाएगी, चार विशेषताएं पूछे जाएंगे, या फिर इससे क्या समझते हैं आपसे पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सेक्शन ए में दोस्तों ध्यान से देखिए, सेक्शन ए 10 नंबर का है और याद रखिए सेक्शन ए के चक्कर में अक्सर बच्चों के सेक्शन सी के एक प्रश्न छूट जाते हैं। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर मान लीजिए ये सारे प्रश्न आपके छूट जाएंगे तो आपके 10 नंबर छूटेंगे, और अगर सेक्शन सी इकलौता छूटेगा तो आपके 15 नंबर छूटेगा। तो दोस्तों सेक्शन ए में आपको ज़्यादा समय नहीं गंवाना है, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट लिखना है। और कैसे लिखना है, अगर ये आपका पेज है दोस्तों तो इस पेज में आप दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, यानी कि क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2। एक पेज में आप दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, इससे ज़्यादा आप समय और पेज दोनों ख़राब करेंगे तो एक पेज में आप दो प्रश्न सॉल्व करेंगे। ये मेरी तरफ से आपके लिए सुझाव है, ठीक है। इन दो प्रश्नों को सॉल्व करिए। और समय कितना देना है, 10 नंबर के पेपर, 10 नंबर के इन प्रश्नों में आपको मैक्सिमम आपको दोस्तों 30 मिनट और मिनिमम आपको 20 से 25 मिनट, ठीक है। तो 20 से 30 मिनट आप समय इसको देंगे। दोस्तों अगर थोड़ा सा अगर आप समय ज़्यादा लेते हैं तो 35 मिनट दे दीजिएगा, लेकिन याद रखिए अगर आप 35 से ज़्यादा 40 मिनट देते हैं तो आप ना लास्ट में आपके कुछ क्वेश्चन छूटने वाले हैं। तो समझ में आ गए भाई, एक पेज में आपको सेक्शन ए के दो प्रश्न करिए आराम से, ठीक है, दो प्रश्नों को करिए और पॉइंट टू पॉइंट लिखिए। अगर मान लीजिए परिभाषा पूछता है तो एक नंबर में आप एक नंबर में क्या लिखेंगे, जितनी मजदूरी उतना काम करिए। एक नंबर में अगर आपसे परिभाषा पूछता पूछता है तो एक मनोवैज्ञानिक या कोई वैज्ञानिक के नाम लिख के और परिभाषा लिख दीजिए, ठीक है। मान लीजिए शिक्षा का परिभाषा पूछा तो लिखिए महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा से मेरा अभिप्राय है बालक के सर्वांगीण विकास, बस ओतना लिखिए, बिल्कुल ख़त्म, इतना हो गया। अगर मान लीजिए आपसे विशेषता पूछता है तो किसी भी चीज़ की, जैसे पाठ्यक्रम की विशेषताएँ क्या है, तो पाठ्यक्रम की विशेषताएँ निम्न है, एक दो तीन चार विशेषताएँ डाल दीजिए कि ये विशेषताएँ हैं, ठीक है। बस टू द पॉइंट आपको लिखना है। चलिए, अगर शाब्दिक अर्थ पूछता है तो आ, को किसी चीज़ की कि इस वर्ड से लिया गया है, इसका अर्थ होता है ये, ठीक है। चलिए, जैसे करिकुलम, पाठ्यक्रम का शाब्दिक अर्थ पूछता है तो करिकुलम क्यूरेरे वर्ड से लिया गया है, क्यूरेरे का अर्थ होता है रेस का मैदान यानी कि दौड़ का मैदान, अर्थात पार्टिकुलर वो एरिया, वो आ, वो भाग है जो हमें प्रोवाइड कराता है क्या दोस्तों कि कहाँ पे हमें पठन पाठ्य कराना है, ठीक है। तो शाब्दिक अर्थ इस प्रकार से आप लिखेंगे। तो समझ में आ गया दोस्तों, आपको बीस से तीस मिनट इसमें देना है और एक पेज में आपको दो प्रश्न लिखने हैं। चलिए अब बात करते हैं सेक्शन बी की तरफ। आपके पूरे पेपर का जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है सेक्शन बी है। क्यों? वजह इसकी ये है कि आपको यहाँ पे आठ प्रश्न दिए रहेंगे, सॉरी पांच प्रश्न दिए रहेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और पांच प्रश्न आठ आठ नंबर के पूछे जाएंगे और आपको दो सौ शब्दों में लिखना है, मतलब आपके टोटल चालीस नंबर। जी हाँ, सबसे ज़्यादा नंबर यहाँ से मिलता है और सबसे ज़्यादा समय भी आपका यहाँ लगता है और सबसे ज़्यादा बुद्धि भी यहाँ लगती है, क्योंकि ये जो पाँच प्रश्न है ना, ये पांचों प्रश्न आपके पूरे बुक से मिलेंगे, पूरे यूनिट को कवर अप करेंगे। तो अब इसमें क्या करना है दोस्तों, इन पांच प्रश्नों को आप एक पेज, दो पेज और तीन पेज, ठीक है, मतलब दोनों एक पेज ये हो गया, फिर उसके आगे साइड दो पेज और तीन पेज, मैक्सिमम मिनिमम दोस्तों तीन पेज और मैक्सिमम चार पेज। अब ऐसा भी मत करिएगा कि सारे क्वेश्चन चार पेज, नहीं, जो ज़रूरी हो उसको चार पेज तक लेके जाइएगा, अन्यथा तीन पेज इसके लिए काफ़ी है, क्योंकि आपको समय भी बचाना है और आगे पेज के लिए भी रखना है, ठीक है। तो तीन पेज मान लेते हैं, कोई तीन से चार पेज मान लेते हैं, ठीक है। तो अब हमारे पास पाँच प्रश्न हैं, तो मान लीजिए पाँच प्रश्नों में आपने दो को तीन तीन पेज लिखा और तीन को आपने चार चार पेज लिखा, ठीक है। तो आपके हो गए छः और आपके हो गए बारह, यानी कि आपके आपके पास टोटल यहाँ पे कितने हो गए, सत्रह से अठारह पेज इसमें जाने वाले हैं, ठीक है। तो अब देखिए मान लेते हैं सत्रह पेज, तो सत्रह पेज आपने यहाँ पे दे दिया था और पाँच पेज आपने सेक्शन ए के लिए दिया था, यानी कि आपके पास टोटल हो गए बाईस पेज दोस्तों। अभी देखिए यहाँ भी आपके बाईस पेज, बाईस पेज आपने पूरा लिख लिया, ठीक है। अभी आपके पास आठ पेज बचेंगे, ध्यान दीजिएगा, पेज को बड़ा आसान, बड़ा अच्छे से मैनेज करना है आपको। तो चलिए समय की बात करें कि समय इसमें कितना देना है, तो दोस्तों आपके पांच प्रश्न हैं, चालीस नंबर का सवाल है, तो इस चालीस नंबर में आप आराम से एक घंटा पच्चीस मिनट से लेके एक घंटा चालीस मिनट तक दे सकते हैं। डेढ़ घंटे मान लीजिए, एक घंटा पच, एक घंटा 25 मिनट से लेके डेढ़ घंटा 40 मिनट आप यहाँ तक समय दे सकते हैं, ठीक है। तो आपने इससे पहले वाले में मान लीजिए आधे घंटे का समय दिया था और इसमें आपने एक घंटा 30 मिनट दे दिया, यानी कि टोटल आपने 2 घंटे का प्रश्न आपने कर लिया। इस प्रकार से आपको टाइम मैनेज करना है, ठीक है। और पेजेस की बात करें तो मिनिमम पेज 3 और मैक्सिमम 4, 2 भी लिख सकते हैं लेकिन 2 बहुत कम हो जाए। देखिए अगर समय, अगर आपका समय ज़्यादा ख़राब हो जाता है तो आप इसको 2 में भी सिमटा सकते हैं, लेकिन 2 बहुत कम हो जाएगा। कोशिश करिएगा कि 3 पेज और मैक्सिमम 4 पेज। दोस्तों 4 पेज से ज़्यादा बिल्कुल मत जाइएगा, ठीक है, क्योंकि आप समय ख़राब करेंगे। और 3 पेज काफ़ी है, मतलब मोस्टली 3 पेज is very good, okay. चलिए, तो इसमें पेजेस समझ में आ गया दोस्तों, 3 से 4 पेज। समय की बात करें तो आपको 1 घंटे 20 मिनट से लेके 1 घंटे 30 मिनट कह लीजिए, 1 घंटे 40 मिनट कह लीजिए, अपने हिसाब से इसको हमें समय देना है। अब बात कर लेते हैं सेक्शन सी की। सेक्शन सी में दोस्तों आपको 2 प्रश्न करने हैं और 2 प्रश्न मतलब टोटल 30 नंबर के प्रश्न करने हैं। तो आप इसमें 1 घंटा आप समय ले लीजिए, आधे आधे घंटे में, या 1 घंटा ले लीजिए, या फिर बी 40 मिनट ले सकते हैं, 50 मिनट ले सकते हैं, 25-25 मिनट में आपको करना है। इसमें टोटल आपको कितने करने हैं, मिनिमम 4 और मैक्सिमम 5, ठीक है। 5 मतलब 4 से तो ज़्यादा करिएगा, अगर पेज बचते हैं तो 4 से ज़्यादा करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। 5 कर सकते हैं, बेटर ये 5, लेकिन समय बच-, पेपर आपके पास बचेगा कहाँ। प-, 4 आप लीजिए, 4 से ज़्यादा करिए, और 4 से ज़्यादा आपके पास जितने बचे हैं लास्ट में आप डिसाइड कर लीजिए और लिखते रहिए। तो 4 से ज़्यादा करिएगा, 4 से ज़्यादा, ठीक है। 5 पेज कर लीजिएगा, और 5 पेज, 5 पेज से ज़्यादा तो हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि 5 पेज से अगर ज़्यादा करेंगे तो दूसरे क्वेश्चंस के लिए आपके पास पेपर नहीं बचेगा, ठीक है। और इसमें समय कितना देना है दोस्तों, 50 मिनट से लेके 1 घंटा। अब आइए थोड़ा सा समराइज़ करते हैं चीज़ों को। चलिए सेक्शन ए की हम बात करें, सेक्शन ए में, तो सेक्शन ए में आपने कितना दिया, हम मैक्स, मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम आपने 30 मिनट दे दिया। सेक्शन बी की बात करें तो मैक्सिमम आपने 1.5 घंटा दे दिया, या थोड़ा सा 10 मिनट इधर उधर हो सकता है। चलिए सेक्शन सी की बात करें तो आपने 1 घंटा इसमें दे दिया, कोई दिक्कत, 2 घंटे 3 घंटे का आपका पेपर हो गया। चलिए बहुत सही। अगर हम पेजेस की बात करें तो सेक्शन ए में आपने एक पेज में 2 प्रश्न करने हैं तो आपने टोटल 5 पेज इसमें दे दिया। सेक्शन बी में आपने 3 पेज से 4 पेज करने हैं तो एग्जाम मान लीजिए कुछ 3 गए कुछ 4 गए, तो इस प्रकार से 16-17 पेज आपके यहाँ पे जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बाकी बचे सेक्शन सी में तो कितने हो गए आपके सात, अ, पाँच, ग्यारह, आपके पास टोटल यहाँ पे 9 पेज बचे, तो 4.5 पेज या 5 पेज, 5 पेज और 4 पेज, इस तरह से करके आपके टोटल 30 पेज हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको मैनेज करना है। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, अब बात करती है कि हम शुरू कहाँ से करेंगे, राइट। ये बड़ा अच्छा प्रश्न है कि हम शुरू कौन से से करें, हम शुरू कहाँ से करें, सेक्शन ए से शुरू करें कि सेक्शन बी से शुरू करें, कहाँ से शुरू करें। तो दोस्तों ये जो प्रश्न है कि हम शुरू कहाँ से करें ना, ये इसका फिक्स आंसर नहीं है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि पेपर कैसा पूछा गया है और बच्चे कैसे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं कह दूं आप सेक्शन सी से पूरा शुरू करिए और सेक्शन सी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो फिर वो प्रॉब्लम हो जाएगी।
तो इसका बेहतरीन ये है कि मैं अपनी अगर बात करूं तो मैं ये रिकमेंड करता हूं कि आप सेक्शन ए से ही शुरू करिए, क्योंकि ये एक नंबर का होता है। लेकिन अगर, अगर सेक्शन ए के शुरू के पाँच छः क्वेश्चन आपको सही सही आ रहे हैं तो आपका पढ़ा लिखा आ रहा है तो आप सेक्शन ए से शुरू कर सकते हैं, ठीक है। और क्योंकि इसके लिए ये है कि आपने एक एक नंबर में जल्दी से कर दिया, फिर सेक्शन बी कर दिया और लास्ट में आपका समय बचेगा तो आप सेक्शन बी में बैठ के कहानियाँ बना बना के लिखते रहिए, ठीक है। लेकिन ये वही बात होगी ना, आपको बिल्कुल एग्जैक्ट आना चाहिए। अ-, अब बात कर लें, अगर सेक्शन सी के आपको एग्जैक्ट आ रहा है तो आप सेक्शन सी से शुरू कर सकते हैं। अगर सेक्शन बी से आपको एग्जैक्ट, अच्छा एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, आप <clears throat> सॉरी ऐसा मत करिएगा कि आपने तीन क्वेश्चन सेक्शन ए से कर लिया, फिर दो क्वेश्चन सेक्शन बी से कर लिया, फिर एक क्वेश्चन, ऐसा मत करिएगा। अगर सेक्शन सी के दोनों प्रश्न आपको सही सही आ रहे हैं तो बिल्कुल आंख बंद करके सेक्शन सी से शुरू करिएगा। और ये बहुत अच्छी बात होती है अगर आप सेक्शन सी से शुरू कर देते हैं, क्योंकि आपको लास्ट में समय अगर ना भी मिलेगा तब भी एक दो पॉइंट तो सेक्शन ए में लिख ही डालेंगे, ठीक है। तो अगर दोस्तों बहुत सही सही आपको सेक्शन बी के दोनों प्रश्न आ रहे हैं तो आप सेक्शन बी से शुरू कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात, ठीक है। और अगर आपको सेक्शन ए के दोस्तों, सेक्शन ए के अगर आपको शुरू के पाँच छः प्रश्न भी, चार पाँच प्रश्न भी बिल्कुल सही सही आ रहे हैं तो मैं कहूँगा सेक्शन ए से शुरू करिए, ठीक है। और सेक्शन बी को करते समय, सेक्शन बी को करते समय थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, समय का भी ध्यान दीजिएगा और पेजेस का भी ध्यान दीजिएगा। बिल्कुल मैं दोस्तों आपसे बहुत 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 स्ट्रांगली रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि क्वेश्चन नहीं छोड़िएगा, प्लीज़ आप क्वेश्चन नहीं छोड़िएगा, क्वेश्चन नहीं छोड़िएगा, क्वेश्चन नहीं छोड़िएगा, ठीक है। ये हो गई दोस्तों मेरी तरफ से रिक्वेस्ट आपसे और ये हो गए मेरे पॉइंट्स बताने के, ठीक है। तो आप सबसे पहले कि कॉपी कैसे लिखे, तो मैंने बताया कि कैसे लिखना है आपको, ठीक है, कितने पेज में लिखना है ये भी बताया, कितना समय देना है ये भी, और कहाँ से शुरू करें दोस्तों। शुरू आपको अगर सेक्शन ए के कुछ प्रश्न ज़्यादा आ रहे हैं तो सेक्शन ए से शुरू कर लीजिए, और अगर कुछ कम, अ, सेक्शन सी के दोनों प्रश्न आ रहे हैं तो सेक्शन सी से शुरू कर सकते हैं। और रही बात सेक्शन बी से शुरू करने की, तो मैं हमेशा सेक्शन बी को बीच में इसलिए रखता हूं क्योंकि ये पूरे यूनिट को कवर अप करता है और मुझे नहीं लगता कि आपको, आपके साथ ऐसा होगा कि आपके पांचों के पांचों प्रश्न एज इट इज़ एग्जैक्टली आते हैं। अगर आपके पांचों के पांचों प्रश्न आपको बिल्कुल पूरी तरह से आते हैं, इसका मतलब ये है कि आपको सेक्शन ए का भी सब प्रश्न आएगा और सेक्शन सी का भी पूरा प्रश्न आएगा। तो मैं अपनी तरफ से कहता हूँ सेक्शन बी को बीच में रखिए, आप सेक्शन ए से शुरू करिए अगर आपको अच्छे से आ रहा है तो, और सेक्शन सी के अगर दोनों प्रश्न आ रहे हैं तो सेक्शन सी से शुरू करिए। और बहुत अच्छी बात होती है कि सेक्शन सी से शुरू कर देना, क्योंकि फिर उधर आपका, अ, लास्ट में समय कम बच जाता है और एक नंबर तो आप ऐसे ही लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरी तरफ से रिक्वेस्ट है। दोस्तों बहुत सीरियस हो जाना है आपको, आपका एक एक मिनट कीमती है आपके एग्जाम्स के लिए, आप बिल्कुल नहीं गंवा सकते। और अगर अब भी आप रील्स में, मोबाइल्स में, यूट्यूब में किसी को भी देख रहे हैं तो सोचिए आप अपना समय गंवा रहे हैं। और मैं तो आपसे कहूँगा कि अब मेरा यूट्यूब भी देखना बंद करिए, आप अपने सिलेबस को अपने साथ रखिए, अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अपने साथ रखिए, अपने सीरीज को अपने साथ रखिए और उसी के साथ आप बातें करिए, उसी के साथ आप पढ़ाई करिए। दोस्तों बहुत सीरियस हो जाइए, ठीक है।
अब इधर उधर के रिसोर्सेज आपको कलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी आपके पास रिसोर्सेज है आप बस उसी से पढ़िए और प्रॉमिस करिए कि अच्छे से पढ़ेंगे और अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे। और जब रिजल्ट आएगी तो मुझे खुशी होगी बताते वक्त कि इस बार अवध विश्वविद्यालय का टॉपर हमारे ग्रुप से है, हमारी बैच से। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको दोस्तों मेरी तरफ से। आप अच्छे से लिखिए, पूरा पूरा पेज लिख के। अच्छा हाँ सॉरी, हमने ये बात नहीं करी कि कितने पेजेस में आंसर लिखना है, सॉरी इसके बारे में बात नहीं हुई। तो आप कोशिश करिएगा दोस्तों कि आपकी पेजेस 27 से ज़्यादा जाएं। वैसे ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने पेज लिख रहे हैं, लेकिन हाँ 27 से ज़्यादा लिखिए। अगर इस तरह से लिखेंगे तो 27 तो चला ही जाएगा, और 30 लिख देंगे तो बहुत अच्छी बात है। मतलब लिखिए आप, उसमें नहीं है कोई गिन के मत लिखिए, बस लिखिए, ठीक है। 27 से ज़्यादा हो ही जाएगा, जब आप सारे प्रश्न को अटैम्प्ट करेंगे ना तो 27 से ज़्यादा हो ही जाएगा। चलिए दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। अच्छे से पढ़िए, ठीक है, सीरियस हो जाइए। थोड़ा सा डर लगे तो अच्छी बात है, होना चाहिए, क्योंकि आपने फर्स्ट ईयर में दोस्तों पचास हज़ार रुपये, सेकेंड ईयर में आपने तीस हज़ार रुपये दोस्तों, अस्सी हज़ार रुपये कैसे आपके घर वालों ने कमा के आपके लिए पे किया, आप सोच नहीं सकते। तो मेहनत करिए दोस्तों, बहुत अच्छे नंबर लेके आइए। और याद रखिए, आज के बाद से जो पढ़ाई है ना आपकी, वो आपके रिजल्ट पे आपकी ज़िंदगी भर आपके साथ रहने वाला है। तो बिल्कुल सीरियस हो जाइए, और मैं चाहता हूँ आप एक एक सेकेंड अपना पढ़ाई पे दें। जय हिंद, जय भारत।